हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। गाइस हम लोग एक और चैप्टर के साथ आ रहे हैं, that is aldehyde, ketone and carboxylic acid. हम लोग यहाँ पे mht cet की तैयारी कर रहे हैं दोस्तों, और I hope आपने पिछले वीडियोस, पिछले चैप्टर्स किए होंगे। हमने solid state solution, ionic equilibria, हमने halogen derivatives and alcohol, phenol, ether, ये सारे चैप्टर्स कंप्लीट किए हैं दोस्तों। चलो तो फिर अभी हमारा जो चैप्टर है that is aldehyde, ketone and carboxylic acid, ठीक है, अल्डिहाइड, कीटोन, कार्बोक्सिलिक एसिड, इसका पूरे सारे रिएक्शंस, आईयूपीएसी नोमेनक्लेचर, क्लासिफिकेशन के ऊपर भी क्वेश्चन आता है दोस्तों। प्रीवियस ईयरली क्वेश्चन पूछा है तो उसके वो क्लासिफिकेशन भी कैसा है, that is also will going to see, okay. And सारे नेम रिएक्शन के ऊपर फोकस करेंगे। यहाँ पे इस पर्टिकुलर चैप्टर में बहुत सारे नेम रिएक्शन है दोस्तों, ठीक है। तो बहुत सारे नेम रिएक्शन, सभी नेम रिएक्शन के मेन रिएक्शन क्या है, मेन प्रोडक्ट क्या है, everything will going to see in detail, ठीक है। तो शुरुआत कर लेते हैं गाइस। तो aldehyde, ketone and carboxylic acid, आपको जनरल फॉर्मूला दोस्तों याद रखना है aldehyde, ketone and carboxylic acid का, ठीक है। दोनों सभी चीज में अगर कॉमन चीज है तो ये एक पर्टिकुलर ग्रुप है, ये सी डबल बॉन्ड ओ, ये एक कॉमन ग्रुप है। इस ग्रुप को एक्चुअली बोलते हैं बच्चों कार्बोनिल ग्रुप, ठीक है। क्या बोलते हैं? Carbonyl group, okay. अब ये कार्बोनिल ग्रुप में ही दोस्तों अगर आपको you know alkyl group, hydrogen या फिर अराइल ग्रुप अटैच हो तो आपको specifically aldehyde, ketone and carboxylic acid मिल जाता है। जैसे आप देख सकते हैं aldehyde R C double bond O single bond H, यानी अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे आर और इधर एच लिख दो, आर, ये मैंने सेंट्रली सी डबल बॉन्ड ओ लिखा था, R C double bond O single bond H, ये हो जाएगा अल्डिहाइड, ठीक है। ये क्या हो जाएगा दोस्तों? अल्डिहाइड, ठीक है। अब उसी में ये अल्डिहाइड ग्रुप है, ठीक है। अब इसी में चलो मैं वापस यहाँ पे सी डबल बॉन्ड ओ लिख लेता हूं एंड then uh, मैं वापस uh, तो आपको तीनों आइडेंटिफाई हो जाएगा। चलो ये तो हो गया अल्डिहाइड, ओके। अब मुझे कीटोन लिखना है। अब कीटोन तो ये सी डबल बॉन्ड ओ तो है, इधर आर लिख दो, इधर आर लिख दो, ये बन जाएगा दोस्तों कीटोन। क्या है ये? कीटोन। तो सी डबल बॉन्ड ओ को दोनों तरफ से आर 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 यानी अल्काइल ग्रुप है दोस्तों, या फिर in case of alkyl group एक अल्काइल ग्रुप और एक अराइल ग्रुप यानी ए आर अटैच होगा, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो, you know this is R C double bond O R, या फिर दोनों अराइल ग्रुप। मैं एक बेसिक आइडिया दे रहा हूं आपको। अगर सी डबल बॉन्ड ओ को ये आर है और इसके साथ ओ एच अटैच हो गया तो ये हो जाएगा कार्बोक्सिलिक एसिड, इसको हम लोग कहेंगे कार्बोक्सिलिक एसिड, ठीक है। क्या है ये चीज दोस्तों? That is carboxylic acid. तो बेसिक आइडिया तो पता चल गया, C double bond O R and H attach है, यानी alkyl group and H attach है, तो that is aldehyde, okay. Alkyl group, दो अल्काइल ग्रुप या फिर एक अल्काइल ग्रुप एंड एक अराइल अराइल ग्रुप और या फिर दोनों अराइल ग्रुप अटैच्ड है तो उसको कहेंगे ketone. And carboxylic acid R C double bond तो होगा सेंट्रली, आर और OH अटैच है या फिर आर के प्लेस में शायद से AR यानी C six H five phenyl ring attach है, तो that is also called as a carboxylic acid. तो aliphatic carboxylic acid and aromatic carboxylic acid, ये तीनों के फॉर्मूले यहाँ पे बच्चों ये आसानी से आप याद रख सकते हैं। अंडरस्टूड, क्लियर हो गया? चलो क्लासिफिकेशन, क्लासिफिकेशन अल्डिहाइड में आपको पता ही है दोस्तों what is aliphatic compound, what is aromatic compound. Aliphatic compound यानी straight chain compound, aromatic compound यानी रिंग कंपाउंड, बराबर है। तो फिर aliphatic aldehyde, aromatic aldehyde, ketone में भी aliphatic ketone and aromatic ketone ये, ये टाइप्स है। तो एलिफेटिक अल्डिहाइड में क्या है, R C double bond O single bond H, ये फॉर्मूला यानी अल्काइल ग्रुप अटैच्ड है। तो फॉर्मल्डिहाइड, एसिटल्डिहाइड, ये कुछ एग्जांपल्स है उसके, that is aliphatic aldehyde. Aromatic aldehyde में basically general formula A R C double bond O H, ठीक है, ए आर, ए आर यानी क्या, फिनाइल रिंग, तो ये देख सकते हैं फिनाइल रिंग। इस पर्टिकुलर कंपाउंड का नाम है benzaldehyde, benzene ring having C H O group, that is benzaldehyde. हो गया ये aromatic aldehyde. Classification of ketone, aliphatic ketone and aromatic ketone. अब ये कार्बोनिल ग्रुप है सी डबल बॉन्ड ओ, दोनों तरफ अल्काइल ग्रुप अटैच है, ठीक है, तो दैट इज एलिफेटिक कीटोन। अब उसमें भी अल्काइल ग्रुप में भी दो हो सकता है, एक तो simple ketone and mix ketone. किस तरह से, सिंपल में दोनों जो अल्काइल ग्रुप है दोस्तों वो सेम अटैच्ड होंगे कार्बोनिल ग्रुप को, एंड मिक्स कीटोन में जो अल्काइल ग्रुप है वो डिफरेंटली अटैच्ड होंगे, जैसे C H three C double bond O C two H five, ठीक है, C H three C double bond O C two H five, तो इस तरह से वो अटैच्ड होगा, ठीक है, तो that is the mix ketone. Aromatic aldehyde ketone में डेफिनेटली सी डबल बॉन्ड को एक एरोमेटिक रिंग और एक सी एच थ्री ग्रुप अटैच होगा, तो जैसे कि आप बेंजीन रिंग देख सकते हैं उसके साथ सी एच थ्री ग्रुप है, so that is aromatic ketone. इसको कहते हैं मिथाइल फिनाइल कीटोन या फिर सिंपली इसको एसिटोफिनोन भी कहते हैं बच्चों, राइट। तो ये क्लासिफिकेशन हो गया of aldehyde ketone. Classification of carboxylic acid, same way aliphatic carboxylic acid and aromatic carbonic, uh, carboxylic acid. Basic idea तो वही है, आपको जनरल फॉर्मूला पता, पता ही है, R C double bond O C, C double bond O H या फिर A R C double bond O H, alkyl group attach होगा सी ओ ओ ओ एच को, तो aliphatic carboxylic acid and aromatic ring है तो you know aromatic carboxylic acid. ये एग्जाम्पल है बेंजोइक एसिड का, एरोमेटिक कार्बोक्सिलिक एसिड। ये वाला कौन सा है दोस्तों, C H three C double bond O O H acetic acid. समझ में आ रहा है दोस्तों, क्लियर हो रहा है, ठीक है, तो ये हो गया। आईयूपीएसी नोमेनक्लेचर, आईयूपीएसी नेम में तो आपको बेसिकली वही करना है दोस्तों जो आप लोग अभी अल्केन, अल्कीन, अल्कोहल के लिए करते हैं, लॉन्गेस्ट चेन सेलेक्ट करनी है, जहां सी डबल बॉन्ड हो है, हर एक ग्रुप में सी डबल बॉन्ड हो। आपने यहाँ पे देखा C double bond O, C double bond O, तो जहां सी डबल बॉन्ड हो उसको मिनिमम, उसको पहला कार्बन एटम कंसीडर करेंगे या फिर मिनिमम नंबर देंगे, एंड देन आगे वाले चलो लॉन्गेस्ट चेन में हम लोग नंबरिंग देते जाएंगे, राइट। ओके, अब कुछ कंपाउंड है यहाँ पे एलिफेटिक कार्बन एटम। अब देखो ये बेसिक कंपोनेंट है अल्डिहाइड के, HCHO that is called as methanol, CH3CHO that is ethanol, C H three C H two C H O propanal, correct. अब ये जो एक पर्टिकुलर कंपाउंड है, हम्म, अब, अ, बॉन्ड लाइन स्ट्रक्चर, क्लोरीन है, उसके साथ सी एच ओ ग्रुप भी। अब नंबरिंग आप देख सकते हैं, ये पहला कार्बन एटम है इधर, ठीक है, ये दूसरा कार्बन एटम है यार, ये थर्ड वन, ये फोर्थ वन, ये फिफ्थ कार्बन एटम, राइट। अब पहला कार्बन एटम क्यों कंसीडर किया यहाँ पे, why, because C H O group, C double bond O, single bond H group already present है, दैट इज अल्डिहाइड ग्रुप, इसीलिए वहां पे first carbon atom. Total number of a carbon atom in the, uh, से chain, total number of carbon atom कितने हैं दोस्तों, पांच है, ठीक है, तो पांच हो गए। सेकंड पोजीशन पे क्लोरीन, तो उसको एज अ सब्सटेंस हमें प्रेफर करना पड़ेगा, तो टू क्लोरो पेंटेनल। अब एट द एंड, अब आप ध्यान में देख लो बच्चों, तो यहाँ पे आपने लिखा है N A L, that is pentanal, ठीक है, ये चीज ध्यान में रखना। अल्कोहल के लिए हमने देखा था कि एंडिंग अल्केन की जो एंडिंग ई है उसको ओ एल से रिप्लेस करते हैं, यहाँ पे अल्डिहाइड में ए एल से रिप्लेस करते हैं। तो पांच कार्बन एटम यानी पेंटेन, बट ई को रिप्लेस किससे किया जाएगा, ई को रिप्लेस किया जाएगा ए एल से, तो आ जाएगा पेंटेनल ये ना। समझ में आ रहा है दोस्तों? तो इस तरह से आईयूपीएसी नेम्स दिए जाएंगे दोस्तों। ओके, ये कुछ और एग्जांपल्स है कीटोन के एंड कार्बोक्सिलिक एसिड के, सेम चीज, वही फॉर्मूला है, वही मेथड है दोस्तों, ठीक है। जहां पे C H three C O C H three that is propanone, क्योंकि कितने कार्बन एटम है, एक दो और तीन कार्बन एटम, तो तीन कार्बन एटम वाला अल्केन कौन सा, प्रोपेन। प्रोपेन में से ई को रिप्लेस कर दिया ओ एन ई से, प्रोपेनोन हो गया। C H three C double bond O C H two C C H three. अब यहाँ पे नंबरिंग देनी है दोस्तों, तो नंबरिंग कहाँ से दे दी, नंबरिंग ये वाले कार्बन एटम से, तो वन टू थ्री एंड ये fourth carbon atom, right. Left side से क्यों नंबरिंग स्टार्ट कर ली, वाई, बिकॉज लेफ्ट साइड से नंबरिंग स्टार्ट कर ले तो ये C double bond O second position पे आएगा, राइट साइड से स्टार्ट करे तो one two and third position पे आएगा, तो ये हायर नंबर पे चला जाएगा, इसीलिए लेफ्ट साइड से करेक्ट नंबरिंग आ जाएगी। चार कार्बन एटम यानी ब्यूटेन, ब्यूटेन में से ई को रिप्लेस करेंगे किससे, ओ एन ई से, तो ब्यूटेन। अब सेकंड पोजीशन पे सी डबल बॉन्ड ओ है तो ब्यूटेन टू ओन, इस तरह से लिखना है, ठीक है। ई को रिप्लेस करेगा ओ एन ई, बट उससे पहले टू नंबर जहां पे भी वो सी डबल बॉन्ड हो वो नंबर स्पेसिफिकली हमें लिखना होता है। तो इस तरह से यू नो कीटोन के भी हम लोग आईयूपीएसी नेम लिख सकते हैं। सिंपली कीटोन का आईयूपीएसी नेम याद रखना है तो अल्केनोन याद रखो, ठीक है। कार्बोक्सिलिक एसिड का आईयूपीएसी नेम याद रखो तो क्या याद रखो, अल्केनोइक एसिड, यानी जो भी अल्केन है उसको ई के से किसको रिप्लेस करेंगे, ओआईसी एसिड से, ठीक है। ई को रिप्लेस करेंगे ओआईसी एसिड से। यहाँ पे देख सकते हैं कुछ मॉलिक्यूलर फॉर्मुलेज है, H C O O H that is methanoic acid, एक ही कार्बन एटम है तो यानी मीथेन, मीथेन में से E replace by OIC acid that is methanoic acid, C H three C O H ethanoic acid, C H three C H two C O H butanoic acid. अगर मुझे और कुछ कंपाउंड लिखना है so I can write over here C H three C H two C H two C O O H. कितने कार्बन एटम है दोस्तों? एक, दो, तीन और चार कार्बन एटम। तो क्या हो जाएगा, चार कार्बन एटम कहां पर रिप्रेजेंट कर रहा है? ब्यूटेन में रिप्रेजेंट कर रहा है। अब ब्यूटेन में से ई को रिप्लेस करेंगे ओ आई सी एसिड, तो ब्यूटेनोइक एसिड। उसी तरह से pentanoic acid, hexanoic acid, heptanoic acid, तो ऐसे सारे हम लोग आईयूपीएसी नेम दे सकते हैं दोस्तों। डन। तो आईयूपीएसी नेम भी अच्छे से हो गया, किस तरह से आपको नोमेनक्लेचर I mean numbering देनी है वो भी हमने क्लियर कर लिया, अल्डिहाइड का कर लिया, कीटोन का कर लिया, कार्बोक्सिलिक एसिड का हो गया, राइट। ओके बच्चों, क्लियर हो गया ये। ओके, अब कुछ फिजिकल प्रॉपर्टीज के ऊपर दोस्तों हमें ध्यान देना है। फिजिकल प्रॉपर्टीज में पहले तो सॉल्युबिलिटी देखेंगे, बॉइलिंग पॉइंट देखेंगे हम लोग। अगर सॉल्युबिलिटी है, देखो aldehyde, ketone and carboxylic acid सारे के सारे ऑर्गेनिक कंपाउंड है, ठीक है, तो उनकी सॉल्युबिलिटी ज्यादातर तो ऑर्गेनिक सॉल्वेंट यानी अल्कोहल में, ईथर में, ओके, कार्बन डाइसल्फाइड, ऐसे कोई सॉल्वेंट जो है, कार्बन टेट्राक्लोराइड, ये ऑर्गेनिक सॉल्वेंट है, उसमें सॉल्युबिलिटी ज्यादा अच्छी रहती है, लाइक डिसॉल्व लाइक फॉर्मूले के बेसिस पे, ठीक है। कुछ ऐसे कार्बोक्सिलिक एसिड है जहां पे वो वाटर में भी, वाटर नॉन पोलार सॉल्वेंट है, राइट, तो पोलार सॉल्वेंट में भी आपको सॉल्युबिलिटी शो करेगा। वो क्यों होगा उसके पीछे भी रीजन है, वो भी हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो पहली चीज तो boiling point, boiling point generally increase होता है दोस्तों with increase of molar mass. ये जनरली सारे कॉमन चीज है, अल्केन, अल्कीन, अल्काइंस, 11th standard का कॉन्सेप्ट। आप अल्कोहल, हेलोजन डेरिवेटिव्स में सारे component, halogen derivatives, halo alkanes, halo arenes, या फिर आप अल्कोहल ले लो, आप ईथर ले लो, ओके, आप फिनॉल ले लो, जैसे जैसे you know molar mass बढ़ेगा कंपाउंड का, बॉइलिंग पॉइंट भी उनका बढ़ता जाएगा, ठीक है। तो first thing that you have to remember, boiling point increases as the number of carbon atom increase. Number of carbon atom increase होता है दोस्तों, मतलब क्या, number of I mean to say molar mass बढ़ जाता है, राइट। जैसे कि आप अल्डिहाइड है, से फॉर एग्जाम्पल दो कंपाउंड, ये एच सी एच ओ और दूसरा है C H three C H O. अब ये दो कंपाउंड है अल्डिहाइड के, वन इज फॉर्मल्डिहाइड या फिर methanal, second one is ethanal. अब यहाँ पे एक ही कार्बन एटम है, इस केस में दो कार्बन एटम, ये दो कार्बन एटम वाला बड़ा मॉलिक्यूल हो गया, ये सिंगल कार्बन एटम वाला छोटा मॉलिक्यूल हो गया, सिंपल सी लैंग्वेज में कहे तो। तो छोटे मॉलिक्यूल का छोटा मोलार मास, बड़े मोलार मॉलिक्यूल का बड़ा मोलार मास, सिंपल है। तो जितना मोलार मास ज्यादा उतना बॉइलिंग पॉइंट एंड मेल्टिंग पॉइंट ज्यादा। समझ में आ रहा है दोस्तों? ओके, तो that is the case. Order of boiling point, अब बॉइलिंग पॉइंट किस ऑर्डर से इंक्रीज होगा? देखो कार्बोक्सिलिक एसिड का सबसे ज्यादा बॉइलिंग पॉइंट है, ठीक है, उसके बाद फिर अल्कोहल, उसके बाद फिर ketone, then aldehyde, then ether and then alkane, ठीक है। तो carboxylic acid shows the highest boiling point, ठीक है। सॉल्युबिलिटी देख लो दोस्तों, solubility, solubility generally aldehyde, ketone and carboxylic acids are are you know miscible in water, ठीक है। And why these are miscible? Because you know they shows the hydrogen bonding. पहले तो ये है कि दे in water decreases with increase in molecular mass. Molar solubility decrease होती है, ठीक है। सॉल्युबिलिटी क्या होती है दोस्तों? डिक्रीज होती है with increase in molar mass, यानी स्मॉलर मॉलिक्यूल जो है वो वाटर, वाटर सॉल्युबल है एंड जो हायर मोलार मास कंपोनेंट है वो वाटर सॉल्युबल है नहीं। जैसे कि अगर आप एग्जांपल ले लो, कार्बोक्सिलिक एसिड का एग्जांपल ले लेते हैं, C H three C O O H. What is C H three C O H दोस्तों? C H three C O H ये विनेगर है, ठीक है। क्या है ये? That is vinegar. अब तो ये विनेगर डेफिनेटली ऐड होता है वाटर में और आसानी से उसको डिसॉल्व किया जाता है, राइट। अगर वही कार्बोक्सिलिक एसिड का मोलार मास बढ़ा दे, चार कार्बन एटम का कार्बोक्सिलिक एसिड, पांच pentanoic acid, hexanoic acid, heptanoic acid, तो उसकी सॉल्युबिलिटी फिर अभी धीरे धीरे कम होती जाएगी। यानी इनिशियल मेंबर्स जो है, ओके, जो सॉल्युबल है वाटर सॉल्युबल, एंड जो मोलार मास बढ़ते जाएगा देन तो सॉल्युबिलिटी कम हो जाएगी। अब रीजन क्या है why these are water soluble? क्योंकि मैंने पहले ही कहा कि all these are aldehyde, ketone, carboxylic acid, ये सारे के सारे क्या है? ऑर्गेनिक कंपाउंड। वाटर तो इनऑर्गेनिक सॉल्वेंट है, तो फिर इनऑर्गेनिक सॉल्वेंट में कैसे सॉल्युबल है? एक ही पर्टिकुलर रीजन है दोस्तों, वो है एच बॉन्डिंग, ठीक है। क्या रीजन है दोस्तों? हाइड्रोजन बॉन्डिंग, ध्यान में रखना है। Aldehyde, ketone and carboxylic acid shows water solubility, especially smaller member shows water solubility due to one reason only, that is hydrogen bonding. और कौन से टाइप के हाइड्रोजन बॉन्डिंग है? हाइड्रोजन बॉन्डिंग के भी दो टाइप है दोस्तों, intermolecular hydrogen bonding and intramolecular hydrogen bonding, but there is a presence of intermolecular hydrogen bonding. Okay, कौन सी है? इंटरमोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग, ध्यान देना है दोस्तों। ओके, कौन से टाइप के हाइड्रोजन बॉन्डिंग तो है, बट अगर स्पेसिफिकली टाइप पूछ ले तो, तो that is intermolecular hydrogen bonding. Done. Okay, चलो तो फिजिकल प्रॉपर्टीज भी हमने कंप्लीट कर ली। अब प्रिपरेशन मेथड ऑफ अल्डिहाइड, ठीक है, अल्डिहाइड की प्रिपरेशन मेथड के few more preparation methods, okay, number of preparation method है। रिडक्शन होगा तो अल्डिहाइड फॉर्म होगा, ऑक्सीडेशन होगा तो अल्डिहाइड फॉर्म होगा, ठीक है। तो पहला है that is primary alcohol R C H two H oxidize with nascent oxygen. Oxidising agent कौन सा है? That is K two C R two O seven और डाइल्यूट H two S O four, या फिर ऑक्सीडाइजिंग एजेंट दूसरा है कॉपर एट 573 केल्विन टेम्परेचर। आपको क्या हो जाएगा बच्चों, ये हाइड्रोजन है वो हट जाएगा यहाँ से, ये H2 है वो हट जाएगा, तो आर सी एच ओ, ये देखो ये आर है, ये सी है, ये H O, R C H O यानी आपको मिल जाएगा aldehyde. That is one thing, ठीक है। तो alcohol, specially primary alcohol oxidise होगा with K two C R two O seven and dilute H two S O four, या हीट करेंगे with copper at 573 kelvin temperature, आपको क्या मिल जाएगा, अल्डिहाइड, ठीक है। सेकंड, अल्कीन से भी अल्डिहाइड बनता है, किस कौन सा रिएजेंट है यूज करेंगे, ओजोन यूज करेंगे, तो R C H double bond C H dash R, that is alkene. Alkene का रिएक्शन किसके साथ होना है, ओजोन। इसको एक्चुअली उस रिएक्शन को हम लोग ओजोनोलाइसिस रिएक्शन भी कहेंगे।
Ozonolysis reaction, there is a formation of aldehyde. आपको रिएक्शन के ऊपर ध्यान देना है दोस्तों, ठीक है, फाइनल प्रोडक्ट के ऊपर ध्यान देना है, मेन रिएक्टेंट क्या है उसके ऊपर ध्यान देना है, ठीक है। नेक्स्ट अल्काइन से भी होता है। अल्काइन जब रिएक्ट होता है with H2SO4 and HgSO4 at 333 kelvin temperature, there is a formation of RCHO, यानी अल्डिहाइड यहां से भी मिलेगा, यानी अल्कीन से भी मिलता है, अल्काइन से भी मिलता है। तो अल्कीन कैसे कन्वर्ट होगा अल्डिहाइड में? जब ओजोन के साथ रिएक्ट होगा एंड then hydrolysis होगा in presence of zinc, and alkene जब dilute H2SO4 and HgSO4 333 kelvin temperature पे हीट करेंगे तो आपको यहां पे मिल जाएगा अल्डिहाइड, ठीक है। R C double bond O Cl, that is called as acid chloride, okay. तो एसिड क्लोराइड से भी you know aldehyde मिलेगा। This particular reaction is actually called as Rosenmund reaction. अब बच्चों ये नेम रिएक्शन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको वो रिएजेंट याद रखना है। रोजनमंड रिएक्शन में हाइड्रोजन गैस यूज करेंगे in presence of catalyst PD B BaSO4, ठीक है, PD and BaSO4 and hydrogen gas. तो सिंपल क्या हो जाएगा बच्चों, ये जो है क्लोरीन हट जाएगा और उसके प्लेस पे H आ जाएगा। Chlorine will be replaced by H, so you will be getting a aldehyde, that is Rosenmund reaction. Next reaction जो कि है बच्चों स्टीफन्स रिएक्शन। स्टीफन्स रिएक्शन में RCN यानी अल्काइल साइनाइड से रिएक्शन होगा, किसके साथ? रिड्यूसिंग एजेंट के साथ, ठीक है। रिड्यूसिंग एजेंट कौन सा है? Tin and SnCl2 plus HCl and secondly hydrolyse होता है। तो पूरे प्रोसेस को स्टीफन्स रिएक्शन कहते हैं। You will be getting aldehyde अगर there, aldehyde over there. तो acid chloride with H2 and PDA BBS, uh, BaSO4, aldehyde, Rosenmund reaction, alkyl cyanide reduce with SnCl2 and HCl and H3O plus ions, Stephen's reaction कहते हैं, आपको मिलेगा aldehyde. Next is RC double bond OR, this is called as acid, uh, this one ester, ठीक है, this particular compound is ester. Ester को आप रिड्यूस करोगे with the reducing agent that is called AlHIBU twice, इसको कहते हैं डाई आइसोब्यूटाइल एल्यूमिनियम हाइड्राइड, ठीक है, di isobutyl aluminium hydride. Simply वो डाई आइसोब्यूटाइल एल्यूमिनियम हाइड्राइड जो नेक्स्ट रिएक्शन में लिखा वैसे भी लिखेंगे D I B A L H, यानी डी यानी डाई, आई यानी आइसो, बी यानी ब्यूटाइल, ए एल यानी aluminium and dash H that represents the hydride of aluminium, ठीक है। तो देखो एस्टर डाई आइसोब्यूटाइल एल्यूमिनियम हाइड्राइड के साथ रिड्यूस करेंगे, this is reducing agent only, ठीक है। एक ऑक्सीजन हट जाएगा यहाँ पे, आर हटेगा and there will be introduction of H over there, तो आपको अल्डिहाइड मिलेगा। Even cyanide also reduce with the diisobutyl aluminium hydride, you will be getting a aldehyde. तो गाइस ये सारे के सारे प्रिपरेशन मेथड है किसके, अल्डिहाइड के। ये एक जस्ट सिंपल आप रिएक्शंस है जो कि आपने बोर्ड एग्जाम में ऑलरेडी पढ़े हैं, सेम वही रिएक्शन मैंने सारे रिएक्शन को you know एक मर्ज करके एक ही फॉर्म में यहाँ पे सिंपल वे में जनरल रिएक्शन लिख के रख दिया है, ठीक है। तो गाइस प्लीज आप इसका चाहिए तो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं इसका एंड आप इसको वापस से प्रैक्टिस प्रैक्टिस कर सकते हैं घर पे, ठीक है। चलो next is preparation of aromatic aldehyde. Aromatic aldehyde भी प्रिपेयर होना है। ये सारे जो अर्लियर केस देखे तो हमने वो सारे के सारे क्या थे, दैट इज एलिफेटिक अल्डिहाइड। ये एरोमेटिक अल्डिहाइड है, एरोमेटिक अल्डिहाइड का पहला रिएक्शन है that is Etard reaction, very very important reaction, जैसे रोजनमंड है, जैसे Stephen's reaction, same way Etard reaction is also there, Gattermann reaction. देखो टोलिन है, बेंजीन रिंग और जिसके साथ CH3 group. Etard reaction यानी क्या, CrO2Cl2, इसको क्रोमाइल क्लोराइड कहते हैं दोस्तों। क्या कहता है, chromyl chloride. React with CS2 in presence of H2O, आपको ये जो CH3 group है, ठीक है, ये CH3 group है, ये हटेगा और उसके प्लेस पे आ जाएगा CHO group, okay, यानी हाइड्रोजन हट जाएगा और उसके प्लेस पे ऑक्सीजन आ जाएगा due to that oxidizing agent. Similarly toluene react with CrO3 chromium trioxide in presence of, uh, this one acetic anhydride and H3O plus ions, you will be getting aromatic aldehyde. यहाँ पे आपको बेंजाल्डिहाइड मिलता है दोस्तों, ठीक है। आप, uh, अगर स्पेसिफिकली लिखने जाए तो you can go with this one also, आप सिंपली बेंजाल्डिहाइड भी आप यहाँ पे लिख सकते हैं, ठीक है। चलो बेंजाल्डिहाइड ही बना देता हूँ दिस वे। हाँ जी, this is benzaldehyde. Next one, that is benz, this toluene react with chlorine, that is called as the chlorination, uh, or, or of side, uh, or you know chlorination of a, uh, side chain of alkene, um, alkane of that, uh, or, uh, say, uh, you know toluene. तो chlorine react with H nu and then H3O plus ions at 373 Kelvin temperature, आपको मिल जाएगा बेंजाल्डिहाइड। और एक और है benzene react with CO and HCl, जो कि है रिएक्शन गैटमैन कॉक रिएक्शन कहते हैं दोस्तों, ठीक है। देखो ये इटार्ड रिएक्शन है, this one is the Gattermann Koch reaction, तो बेंजीन का कन्वर्जन आपको मिल जाएगा बेंजाल्डिहाइड में, ओके। तो ये एरोमेटिक अल्डिहाइड हो गया दोस्तों। Preparation of ketones, these are few example preparation of ketones के। देखो प्राइमरी अल्कोहल अगर ऑक्सीडाइज होता है तो अल्डिहाइड मिलता है, secondary alcohol is oxidise with K2Cr2O7 and dilute H2SO4, या फिर हीट करेंगे with copper at 573 kelvin temperature, आपको बच्चों मिल जाएगा एट द एंड कीटोन, ठीक है। Alkene same way react with ozone, you will be getting ketone. Alkynes H2SO4 and HgSO4, आपको कीटोन मिलेगा जैसे अल्डिहाइड के लिए है, सेम रिएक्शन यहाँ पे कीटोन के लिए भी है। Acid chloride react with dialkyl cadmium, you will be getting a ketone. And acids, uh, uh, this one alkyl cyanide react with Grignard reagent in presence of dry ether and then hydrolyze हो जाएगा, आपको यहाँ पे कीटोन मिलेगा दोस्तों। ये सारे प्रिपरेशन मेथड्स है कीटोन के। आर के प्लेस पे आपको सिंपली CH3 C2H5 ये लिख के आपको प्रैक्टिस करनी होगी दोस्तों, ठीक है। This are preparation of aromatic ketone, specially इस रिएक्शन को फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन कहते हैं दोस्तों, जहां पे बेंजीन को रिएक्ट करेंगे RCOCl, that is आप RCOCl ले लो या फिर आप सिंपली लिखो CH3COCl, that is called acetyl chloride या इथेनॉइल क्लोराइड, ओके। आप रिएक्शन होती है, कैरी आउट होती है in presence of you know AlCl3।
आप सिंपली ये C double bond O R, C double bond O R यानी अल्कोक्सी ग्रुप आप अटैच कर सकते हो, आपको मिल जाएगा ketone, that is aromatic ketone. ये सारे एलिफेटिक कीटोन है, वो एरोमेटिक कीटोन है दोस्तों, ठीक है। चलो अब preparation of carboxylic acid, these are few examples of preparation of carboxylic acids. देखो अल्काइल साइनाइड हाइड्रोलाइज होगा, हाइड्रोलाइसिस रिएक्शन होता है कार्बोक्सिलिक एसिड के प्रिपरेशन में। क्या होता है? सिर्फ और सिर्फ हाइड्रोलाइसिस रिएक्शन, ठीक है, only and only hydrolysis reaction, उतनी ही ध्यान में रखना है, ठीक है। तो alkyl cyanide hydrolyse, R C double bond O N H two यानी अमाइड मिलेगा, अमाइड को फर्दर हाइड्रोलाइज करेंगे आपको मिल जाएगा carboxylic acid, R C double bond O H. ये देखो ये एन एच टू ग्रुप को हटा दिया, ओ एच ग्रुप आ गया, ठीक है। Next is alkyl acyl chloride, R C double bond O C L, hydrolyse होगा, हाइड्रोलाइसिस ही हो रहा है, जैसे मैंने स्टार्टिंग में ही कहा, यहाँ पे हाइड्रोलाइसिस हो रहा है, हाइड्रोलाइसिस हो रहा है यानी क्या दोस्तों, यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ वाटर ऐड हो रहा है दोस्तों, ठीक है। तो ये Cl रिप्लेस हो जाएगा, OH आ जाएगा, carboxylic acid. R C O twice O that is called acetic anhydride, hydrolyse होगा, ठीक है, वापस से वहीं पे OH ग्रुप अटैच हो जाएगा, you will be getting a carboxylic acid. R C double bond O R, अब ये जो OR है ये हट जाएगा, ओके, OH आ जाएगा, ये देखो यहाँ पे OH carboxylic acid. And dry ice react with Grignard reagent in presence of dry ether and then further hydrolyse होगा, अब you will be getting a carboxylic acid over there. Side वाले जो रिएक्शन है that is aromatic carboxylic acid. So this is alkyl benzyl, alkyl benzene undergo oxidation with KMnO4 and KOH and then secondly with the hydrolysis. आपको R शायद से ये दिखता नहीं होगा बट यहाँ पे आप COH ग्रुप है, ठीक है, हाँ या that is COH group, that is benzoic acid, okay. तो इस तरह से ये एरोमेटिक कार्बोक्सिलिक एसिड, तो ये सारे प्रिपरेशन मेथड हो गए दोस्तों, ये देख सकते हैं आप लोग, that is preparation method of aldehyde, these are aliphatic aldehyde, okay. Then next is preparation method of aromatic aldehyde, ये बेंजाल्डिहाइड के स्पेसिफिकली प्रिपरेशन मेथड है, गेटमैन रिएक्शन, इटार्ड रिएक्शन, ठीक है। Preparation method of ketone, aliphatic as well as aromatic, वहां पे फ्रीडल-क्राफ्ट रिएक्शन है। And the next one preparation method of carboxylic acid, ठीक है। All these are hydrolysis reaction specially and this one is oxidation reaction, ठीक है दोस्तों, ओके। अब प्रिपरेशन मेथड खत्म हो गया, केमिकल प्रॉपर्टीज की तरफ चलते हैं। Properties of aldehyde, okay, addition reaction है दोस्तों। पहले अल्डिहाइड का addition reaction, RCHO that is aldehyde react with HCN, HCN यानी क्या, हाइड्रोजन साइनाइड, ठीक है। आपको सिंपली इस चीज को ऐसा भी लिख सकते हैं आप, R C double bond O single bond H, ऐसे भी आप लिख सकते हैं, that is aldehyde. Cyanide add करेंगे, HCN hydrogen cyanide, तो O के साथ H अटैच कर लो, इधर CN अटैच कर लो, तो आपको वो कंपाउंड, वो प्रोडक्ट मिल जाएगा, दैट इज साइनोहाइड्रिन। देखो H यहाँ OH और यहाँ पे CH है, ठीक है, that is you know aldehyde cyanohydrin. NaHSO3 sodium bisulphite के साथ रिएक्शन करनी है वापस से ऑक्सीजन के साथ। आप इस कंपाउंड को मैं नॉर्मली ऐसे लिख लेता हूं, चलो दिस वे, R C double bond O single bond H, ऐसे करेंगे तो शायद से आपको पता चल जाएगा, ठीक है। या फिर आप इस तरह से लिख दो जहां पे वो रिप्रेजेंट हुआ है, that is single bond H, ये C double bond O, this is aldehyde only, ये आर सी एच ओ है। अब यहाँ पे ये एच इधर लगा दो एंड SO3Na यहाँ पे अटैच कर दो, ये देखो SO3Na, ये मिल जाएगा आपको product, that is aldehyde sodium bisulphite. Similarly it is react with the alcohol, gives acetal, simply addition ही करना है same way. Okay, when react with Grignard reagent you'll be getting a alcohol, that is secondary alcohol, and with NH2OH that is hydroxylamine आपको मिल जाएगा अल्डोक्साइम, ठीक है। अल्डोक्साइम यानी ये H2 और ये O, ये हट जाएगा, C double bond N single bond OH, ये देखो ये C double bond N single bond OH, तो आपको मिल जाएगा अल्डोक्साइम। तो दीज आर एडिशन रिएक्शन बच्चों, ठीक है। Addition of HCN, addition of NaHCO3, addition of alcohol, addition of Grignard reagent and addition of NH2OH। Okay, अब ये जो कुछ रिएक्शंस है, addition of NH2 NH2 that is hydrazine, hydrazine gives that aldehyde hydrazone. वापस से ये इस कंपोनेंट को मैं उसी तरह से जो जिस तरह से मैंने रिप्रेजेंट किया था, आर ये C double bond O single bond H ऐसे एक्सप्रेस करता हूं, ठीक है, double bond O single bond H ऐसे। अब यहाँ पे ये ऑक्सीजन और ये हाइड्रोजन को हटा दो, N double bond single bond NH2 attach करेंगे, aldehyde hydrazone. Similarly C six H five N H N H two that is called phenyl hydrazine, तो आपको वाटर ही रिमूव करना है, R C H double bond N N H C six H five aldehyde phenyl hydrazine आपको मिल जाएगा दोस्तों। ये सारे रिएक्शन हमने ऑलरेडी वन शॉट में भी किए हैं, ये सारे रिएक्शंस हमने aldehyde ketone carboxylic acid series of video है वहां पे भी हमने कर लिए हैं। यहाँ पे मैं सिंपली आपको बता रहा हूं कि रिएक्शन किस तरह से प्रोसीड हो रही है। अगर आपको डिटेल वीडियो चाहिए दोस्तों, हमारे चैनल पे ऑलरेडी है डिटेल वीडियो, ओके, वो आप जाके देख सकते हैं, मैंने ही वो वीडियो शूट किया है एंड देन वही वीडियोज आपको यहाँ पे हेल्प करेंगे वापस से रिएक्शन लिखने के लिए। यहाँ पे हम लोग क्विक यू नो रिकॉल कर रहे हैं वो सारे रिएक्शंस को, अंडरस्टूड। आपको थोड़ा सा मेहनत करना पड़ेगा, थोड़ा सा वो रिएक्शंस को लिख के देखना जरूर है, ठीक है। अदरवाइज आपको रिएक्शन शायद से वो थोड़ा सा डिफिकल्ट लगे कि यार ये क्या हो रहा है, बट आप थोड़े से लिख के देखेंगे, सिंपल सी चीज है जो मैं यहाँ पे हो रही है वो चीज, कुछ जा रहा है, कुछ आ रहा है, सब्स्टिट्यूशन हो रहा है, कुछ एडिशन हो रहा है, एलिमिनेशन हो रहा है, दैट मैं यहाँ पे हेल्प कर रहा हूं आपको, right. Okay, similarly R C double bond O H that is aldehyde, किसके साथ रिएक्ट हो रहा है, K two C R two O seven. अब अब K two C R two O seven का रोल क्या होता है दोस्तों, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। ऑक्सीडाइजिंग एजेंट यानी कि क्या करेगा, एडिशन करेगा ऑक्सीजन का। अब देखो आर सी ओ एच, ओके, तो एक ऑक्सीजन है, उसमें एक और ऑक्सीजन ऐड हो गया, क्या मिल जाएगा आपको, this is called as carboxylic acid.
क्या है दोस्तों ये? कार्बोक्सिलिक एसिड। तो यानी ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के साथ रिएक्शन हो रही है तो अल्डिहाइड का कन्वर्जन कार्बोक्सिलिक एसिड में हो रहा है, ठीक है। Same aldehyde react with zinc amalgam and concentrated HCl, ठीक है। जिंक अमलगम ये दोस्तों क्या है? रिड्यूसिंग एजेंट है, तो that aldehyde is converted into alkane. देखो zinc amalgam and concentrated HCl है तो उस रिएजेंट को, उस रिएक्शन को क्या कहते हैं दोस्तों? स्पेसिफिकली कहते हैं उसको क्लेमेंसन रिडक्शन रिएक्शन। दूसरा एक है that is Wolff Kishner reduction reaction, जो कि होता है with the help of NH2 NH2 that is hydrazine and in presence of KOH and ethylene glycol. यहां पे भी आपको मिल जाएगा क्या? दैट इज अल्केन ओनली, ठीक है। क्या मेन प्रोडक्ट मिलेगा? अल्केन। तो अल्डिहाइड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट से carboxylic acid, aldehyde with the two reducing agent, आपको मेन प्रोडक्ट मिलेगा that is alkane. Major substance याद रखना है, main reactant, condition and the major substance, ये ध्यान में रखेंगे आपको आसानी से वो रिएक्शन याद हो जाएगा दोस्तों। एंड ये रिड्यूसिंग सब्सटेंस है या फिर ऑक्सीडाइजिंग है या फिर एडिशन हो रही है, that you have to remember. ये थोड़ी सी प्रैक्टिस करेंगे तो दोस्तों आ जाएगा आपको, राइट। ओके, चलो रिएक्शंस ऑफ कीटोन, ये कीटोन है, कीटोन के साथ भी सेम एडिशन है जैसे अल्डिहाइड की एडिशन है, सेम है यहाँ पे भी addition of HCN, addition of NaHSO3, addition of alcohol, addition of Grignard reagent, addition of NH2OH, same जो अल्डिहाइड का पढ़ा उसी तरह से अल्डिहाइड में हमने क्या पढ़ा था, यहाँ पे H लिखा था, यहाँ पे H लिखा था। कीटोन में क्या है दोस्तों, यहाँ पे H को रिप्लेस हो रहा है R, rest of the things are same only, ठीक है। यानी आपने अल्डिहाइड के रिएक्शंस पढ़ लिए, ये भी रिएक्शंस आपको सारे के सारे आ जाएंगे, कोई डिफरेंस है नहीं। H को सिर्फ R ने रिप्लेस किया है, rest of the things are same only, same के सेम चीज है। समझ में आ रहा है? रिएक्शंस ज्यादा दिखेंगे आपको बट एक्चुअली है नहीं। Ketone react with NH2 NH2, ketone react with C6H5 NH2 NH NH2, zinc amalgam, Clemmensen reduction reaction, Wolff Kishner reduction reaction, aldehyde के लिए ऑलरेडी पढ़ा, सेम है यहाँ पे भी कीटोन में भी, ये भी अल्केन है, ये भी अल्केन ही है दोस्तों, तो सेम प्रोसेस है, कोई डिफरेंस है नहीं दोस्तों, ठीक है। समझ में आ रहा है? ओके, चलो other reactions of aldehyde and ketone. हाँ ये इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, aldol condensation reaction, Cannizzaro's reaction, haloform reaction. देखो aldol condensation reaction when two aldehyde you know और कीटोन कंटेनिंग अल्फा हाइड्रोजन एटम, कौन सा वाला hydrogen atom? Alpha hydrogen atom undergo condensation gives beta hydroxy aldehyde और beta hydroxy ketone which further on hydro you know uh, when heated, okay, there will be a removal of water and आपको आपको मिल जाएगा क्या, आपको मिल जाएगा क्रोटोन अल्डिहाइड, या फिर आप CA3 लिख दो तो क्रोटोन अल्डिहाइड बनेगा। ओके, तो this is the reaction is called to be a aldol condensation reaction. ध्यान में रखना दोस्तों, अल्डोल कंडेंसेशन रिएक्शन में अल्डिहाइड एंड कीटोन ऐसे मॉलिक्यूल जहां पे अल्फा हाइड्रोजन एटम हो, अल्फा हाइड्रोजन एटम है वो लेते हैं। कैनिज़ारोज रिएक्शन ऐसे aldehyde and ketone which do not contain alpha hydrogen atom. तो गाइस फॉर्मल्डिहाइड में अल्फा हाइड्रोजन एटम होता नहीं है, बेंजाल्डिहाइड में अल्फा हाइड्रोजन एटम होता नहीं, वो कैनिज़ारोज रिएक्शन बताएगा, हाइड्रोलाइज करेंगे, सॉरी कंडेंस करेंगे विद द NaOH, आपको मिल जाएगा sodium salt of carboxylic acid and आपको मिल जाएगा अल्कोहल दैट इज मीथेनॉल। तो that is Cannizaro's reaction. Haloform reaction में then acetone is react with NaOI that is sodium hypoiodite in presence of NaOH and I2, आपको मिलेगा sodium salt of acetic acid. CHI3, CHI3 is iodoform along with 2 NaOH. Okay, reactions of carboxylic acid, carboxylic acid R C double bond OH, ketone के लिए आर लिखा था, अल्डिहाइड के लिए एच लिखा था, अभी यहाँ पे कार्बोक्सिलिक एसिड का OH आ जाएगा। ओके, यहाँ पे सिर्फ OH। ये सारे रिएक्शंस है, दैट इज PCl3, अल्कोहल से रिलेट कर सकते हैं आप लोग वो रिएक्शन। तो PCl3, P, PCl5 या फिर SOCl2, ये जो OH है दोस्तों ये रिप्लेस हो जाएगा Cl के साथ। ये देखो OH is replace by Cl, that is called compound जो अब मिलेगा that is acid chloride. Okay, जब अमोनिया के साथ रिएक्ट हो रहा है वापस से सी डबल बॉन्ड हो, ये OH को रिप्लेस कर दिया है, देखो किसने, NH2 ने, आपको फाइनल कंपाउंड है that is amide, amide functional group है दोस्तों। P2O5 के साथ वापस से ये यू नो OH को रिप्लेस कर दिया दैट इज ऑक्सीजन ने, वाटर मॉलिक्यूल निकल रहा है दैट इज एसिटिक एनहाइड्राइड वहां पे फॉर्म हो रहा है, NaOH and CaO। Okay, तो फिर वहां पे क्या हो रहा है, there is a formation of alkane. When carboxylic acid is reduced with LiAlH4 in presence of ether, reduction हो रहा है तो एडिशन ऑफ वाटर, तो ये ऑक्सीजन हट जाएगा, ये ऑक्सीजन भी हट जाएगा, ठीक है, ये ऑक्सीजन, ये ऑक्सीजन हट जाएगा, आपको मिलेगा simply alkane, this one alcohol. Okay, तो ये आपका, सॉरी uh, ये ऑक्सीजन तो सेम सेम ही रहेगा, जस्ट अ मिनट, हाँ हाँ, only this oxygen will be removed and यहाँ पे हाइड्रोजन आ जाएगा दोस्तों, that is primary alcohol. And alcohol के साथ रिएक्शन करेंगे विद H2SO4, आपको एस्टर मिलेगा, जहां पे ये H को रिप्लेस करेगा OR, ठीक है। तो रिप्लेसमेंट रिएक्शन, एडिशन रिएक्शन, ये कुछ रिएक्शंस है दोस्तों। So here we end this all reactions, reactions of aldehyde, reactions of ketone and reactions of carboxylic acid, ठीक है। हमने प्रिपरेशन मेथड कर लिया, नेम रिएक्शंस कर लिया, आईयूपीएसी नेम कर, कर लिया, हमने क्लासिफिकेशंस भी पढ़ लिया, एलिफेटिक, एरोमेटिक, एलिफेटिक में क्या है, एरोमेटिक में क्या है, इवन एलिफेटिक कीटोन में स्पेशली सिमेट्रिक का या फिर सिंपल कीटोन, मिक्स कीटोन, ठीक है, ये सारी चीजें हमने यहाँ पे कवर कर ली। तो गाइस यहाँ पे पूरा चैप्टर हमने कवर कर लिया है। Now it's time for the MCQs, previous year के एमसीक्यूज हमें लेना है और वही पढ़ना है हमें, ठीक है। तो शुरुआत कर लेते हो दोस्तों PYQs से। ओके, ठीक है, aldehyde, ketones and carboxylic acid, ठीक है, aldehyde, ketones and carboxylic acid.
ओके, अब देखो बच्चों ये फर्स्ट है, that is which is the mix ketone. Okay चलो मिक्स कीटोन के ऊपर आ गया, देखो क्लासिफिकेशन में पढ़ा ही था। ओके मिक्स कीटोन, हाँ जी, which is the mix ketone, ठीक है। मिक्स कीटोन का हमें आंसर, मिक्स कीटोन में क्या होता है, सी डबल बॉन्ड ओ तो रहेगा, ये सी डबल बॉन्ड ओ तो रहेगा दोस्तों, उसके साइड में डिफरेंट अल्काइल ग्रुप रहेंगे। ओके डिफरेंट अल्काइल ग्रुप में अब देखो प्रोपेनॉन, प्रोपेनॉन का स्ट्रक्चरल फॉर्मूला क्या है, C H three C double bond O single bond C H three. Butanone, butanone में देख लो दोस्तों क्या है, तो C H three C double bond O single bond C H two C H three. Pentane three one, pentane का थ्री ओन है, C H three C H two C double bond O single bond C H two single bond C H three. यहाँ पे भी सेंट्रल सी और same, you know alkyl group. I think मुझे ये ब्यूटेनॉन नन ऑफ दिस, तो butanone is the correct answer because आप देख सकते हैं बच्चों ये वाला कंपाउंड ये ब्यूटेनॉन है, ठीक है, C H three C double bond O C H two C H three, यहाँ पे एक alkyl group that is methyl, यहाँ पे इथाइल ग्रुप है, तो मिक्स कीटोन हो गया दोस्तों। तो which is the mix ketone, ये प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन पे पूछा है दोस्तों, यही मैंने क्वेश्चंस लिए हैं सारे, तो butanone is the correct answer over here, ठीक है। समझ में आ रहा है किस तरह से आपको यहाँ पे सोल्यूशन भी दिखाई दे रहा होगा कि के, कैसे ब्यूटानॉन करेक्ट आंसर आ गया बच्चों। इसीलिए आपको आईयूपीएसी नेम्स के ऊपर ध्यान देना है, स्ट्रक्चरल फॉर्मूले के ऊपर ध्यान देना है। स्ट्रक्चरल फॉर्मूला आपको पता है दोस्तों, तो स्ट्रक्चरल फॉर्मूला आप आसानी से you know लिख सकते हैं। अगर स्ट्रक्चरल फॉर्मूला नहीं है तो फिर ये शायद आंसर आप आई मीन अटेम्प्ट नहीं कर पाएंगे। You got the point, ठीक है। चलो आगे बढ़ लेते हैं दोस्तों। Now next, which of the following acid does not have COH group? Okay, COH group नहीं है ऐसा वाला एसिड, ठीक है। Ethanoic acid, yes ethanoic acid को तो आ, या इथेनॉइक एसिड यानी acetic acid C H three C O O H. Okay, picric acid, बच्चों पिक्रिक एसिड में actually picric acid is a compound of a phenol. यहाँ पे स्ट्रक्चर लिखता हूं मैं, ये दोस्तों OH, यहाँ पे आएगा NO2, NO2 और ये है दोस्तों NO2, 246 trinitrophenol, actually वो ही करेक्ट आंसर है। बेंजोइक एसिड, तो बेंजोइक एसिड में तो बेंजीन रिंग के ऊपर you know मैं सी सिक्स एच फाइव लिख लेता हूँ, C six H five C O O H. Salicylic acid में बेंजीन रिंग में एक कार्बोक्सिलिक एसिड एक ओ एच ग्रुप रहेगा, so that is salicylic acid. Picric acid is the compound which do not you know have the C O H group. तो देखो बच्चों यहाँ पे सब एसिड लिखा है, बट आपको ध्यान देना है कि ये आपका aldehyde ketone and alcohol phenol and ether में हमने ऑलरेडी ये रिएक्शन पढ़ा था, nitration of phenol with you know H two S nitrating mixture to get that picric acid, ठीक है। तो गाइज बी उसका करेक्ट ऑप्शन हो गया, ठीक है। चलो आगे बढ़ लेते हैं। Next is Which of the compound, name the compound CH3CH, C2H5, CH CHO, CH3। चलो उसका नॉर्मल स्ट्रक्चरल फॉर्मूला लिख लेता हूं मैं। CH3 है ये, राइट, उसके बाद CH, ये C2H5, C2H5 यानी दो कार्बन एटम, उसके बाद ये CH, फिर CHO है, CH के साथ अटैच, ब्रैकेट में लिखा हुआ है मतलब उसी के, उसी पहले वाले कार्बन एटम से वो अटैच्ड है, और यहाँ पे ये दोस्तों CH3 group. अब इसका नंबरिंग देना है, चलो नंबरिंग भी दे देते हैं, राइट। अब ये पहला कार्बन एटम हो गया दोस्तों, ये दूसरा कार्बन एटम हो गया, ये तीसरा, यहाँ पे C2H5 यानी ये चौथा और ये पांचवा कार्बन एटम हो गया, ये है एक्चुअली। तो ये एक सब्स्टिट्यूएंट है, ये एक सब्स्टिट्यूएंट है, सेकंड एंड थर्ड पोजीशन पे सब्स्टिट्यूएंट है। Okay, that is methyl group है क्या वैसे मिथाइल ग्रुप 2 3 पोजीशन पे? ओके डन, आ गया अपना आंसर, ज्यादा आगे जाने की जरूरत है ही नहीं। 2 3 डाइमिथाइल पेंटेनल, पांच कार्बन एटम यानी पेंटेनल, 2 3 डाइमिथाइल पेंटेनल। तो गाइस देखो कंपाउंड को स्पेसिफाई कर लो, सिंप्लीफाई कर लो उसको, CH3CH, then bracket में C2H5 है मतलब CH को ही है, C2H5 attach है, वापस से सिंगल बॉन्ड CH, ब्रैकेट में CHO मतलब उसी को CHO ग्रुप अटैच है, हैविंग CH3 यानी वो CH3 ग्रुप है। ओके, उसके साथ साथ तो ये स्ट्रक्चरल फॉर्मूला लिख के आएगा, आप आसानी से उसका अटेम्प्ट कर पाओगे। This question was also asked previously, ठीक है। चलो ये भी हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, that is some carboxylic acid and their name, some carboxylic acid and their name are given below. Which of the following is not correctly matched? Okay, correctly match नहीं है, ऐसा कंपाउंड हमें ढूंढना है। Okay, carboxylic acid and IUPAC name तो है, formic acid that is methanoic acid, acetic acid ethanoic acid, isobutyric acid 2 methyl butanoic acid and N butyl, uh, butyric acid that is butanoic acid. तो गाइस यहां पे देख लो, कार्बोक्स फॉर्मिक एसिड का ही नाम मिथेनोइक एसिड, एसिटिक एसिड का ही नाम ethanoic acid, isobutyric acid that is 2 methyl butanoic acid ये तो नहीं है, and N butyric acid that is butanoic acid. तो करेक्ट ऑप्शन दोस्तों यहां पे आ जाता है दैट इज सी। कौन सा है? सी। ये मैच नहीं हो रहा। Okay, this is not perfectly match, ये दोनों मैच हो रहे, फॉर्मिक एसिड मतलब करेक्ट है, ये भी करेक्ट है, ये भी परफेक्टली मैच है, this is not matched over that, so that C option is the correct option. ठीक है, C option is the correct option. चलो सम ये तो हो गया, आ, ठीक है done. This is oxidise to prepare ethyl methyl ketone. Ethyl methyl ketone का फॉर्मूला लिख लेते हैं पहले, C two H five C double bond O C H three, ये इथाइल मिथाइल कीटोन है। इथाइल मिथाइल कीटोन को ऑक्सीडाइज करने वाला सब्सटेंस, ठीक है, कौन सा वाला सब्सटेंस इथाइल मिथाइल कीटोन को ऑक्सीडाइज करेगा, ठीक है, दैट इज, चलो प्रो, प्रोपेन टू ओल, प्रोपेन टू ओल का फॉर्मूला क्या है, propane two ol C H three C H यहाँ पे OH, propane two ol, butane one ol, C H three C H two C H two C H two O H, ये एक फॉर्मूला होगा। Butane two ol, C H three C H two C H, ये ओ एच एंड यहाँ पे C H three and tertiary butyl alcohol. Tertiary butyl alcohol मतलब ये C H three C H three और ये ओ एच, ठीक है। अब यहाँ पे दोस्तों ऑक्सीडाइज टू प्रिपेयर, ऑक्सीडाइज करेगा, oxidise primary secondary and tertiary. Ketone, ketone अगर फॉर्म होना है तो प्राइमरी फॉर्म करेगा या सेकेंडरी अल्कोहल या टर्शरी। प्राइमरी अल्कोहल कभी भी ऑक्सीडाइज होगा तो अल्डिहाइड फॉर्म करेगा एंड सेकेंडरी अल्कोहल क्या फॉर्म करेगा, कीटोन फॉर्म करेगा। ये primary, this one is secondary alcohol, but okay एक दो और तीन ही कार्बन एटम, यहाँ पे चार कार्बन एटम वाला कंपाउंड, ठीक है। I think so C butane two ol is the correct option, ठीक है। ब्यूटेन टू ओल क्योंकि butane one ol primary alcohol है, tertiary butyl alcohol tertiary alcohol है, तो प्राइमरी अल्कोहल तो कभी देता नहीं, ये तो नहीं पॉसिबल, ये भी पॉसिबल नहीं, हाँ ये हो सकता है या फिर ये हो सकता है, बट देखो कीटोन का फॉर्मूला क्या है, ketone that is ethyl methyl ketone, ये इथाइल ग्रुप मिथाइल ग्रुप, ये दो तीन और चार कार्बन एटम, चार कार्बन एटम कहां पे है दोस्तों, ब्यूटेन टू ओल में चार कार्बन एटम है, and that is a secondary carbon atom, तो secondary alcohol on oxidise it gives the ketone, तो that is the correct answer, ठीक है। चलो आगे बढ़ लेते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा है अपना, okay next question, what is the reagent used to Etard reaction. Okay Etard reaction में बॉस क्या यूज करता है, ओके इटार्ड रिएक्शन तो हमने देखा भी ना, कहां गया Etard reaction, Etard reaction where we have seen chromyl chloride के साथ है ना, या देखो toluene, this is Etard reaction, क्या यूज हो रहा है, C R O two C L two, C R O two C L two है दोस्तों, ठीक है। चलो देख लेते हैं C R O two C L two के लिए क्या ऑप्शन है क्या, that is called chromyl chloride. Okay चलो तो क्रोमाइल क्लोराइड है ऑप्शन, तो देखो नेम रिएक्शन के ऊपर भी क्वेश्चन आ गया, what is the reagent used in the Etard reaction, so that is chromyl chloride, C R O two C L two is the chromyl chloride, that is the correct option, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा है अपने पास, नेक्स्ट क्वेश्चन है दैट इज अल्कलाइन हाइड्रोलाइसिस। हाँ, alkaline hydrolysis of ester is called, alkaline hydrolysis ester जो है अल्कलाइन हाइड्रोलाइसिस होगा, न्यूट्रलाइजेशन तो, तो एसिड बेस रिएक्शन होता है, esterification reaction formation of ester होगा, पॉलीमराइजेशन तो polymer form, and saponification reaction. Correct option actually बच्चों सैपोनिफिकेशन रिएक्शन है, एस्टर का अल्कलाइन हाइड्रोलाइसिस होता है तो सोप फॉर्म होगा, तो that reaction is called to be a saponification reaction. Okay चलो नेक्स्ट, That is in the following transformation the most appropriate reagent is C6H5 CH double bond CH2 है, ठीक है, C6H5 CH double bond CH2 react reagent N J E N T होना चाहिए था, या दैट इज ओके। चलो रिएजेंट हीट कर रहा है, ओके, तो क्या फॉर्म कर रहा है दोस्तों, यहाँ पे देख लो, एक तो है ओजोन के साथ ओजोनालिसिस रिएक्शन, डीआईबी तो रिड्यूसिंग एजेंट है, ये नाइट्रेटिंग मिक्सचर है, KMnO4 ये क्या है दोस्तों, KMnO4 जो है that is correct over here, that is oxidising agent, क्योंकि अल्कीन का जब भी ऑक्सीडाइज होगा तभी कार्बोक्सिलिक एसिड फॉर्म होगा। This is alkene, okay, benzyl alkene है, okay, benzyl ethene you can say. तो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट जहां में ऑक्सीजन इंट्रोड्यूस हो रहा है, कौन सा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, ये ऑक्सीडाइजिंग, ये तो नाइट्रेटिंग मिक्सचर NO2 इंट्रोड्यूस करेगा, ये हाइड्रोजन देगा, ये ओजोन के साथ यू नो ओजोनोलाइसिस रिएक्शन होगा। तो आपको रिएजेंट भी ध्यान में रखना है, जैसे मैं जब रिएक्शन प्रिपेयर करवा रहा था तब मैंने बताया, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा है, that is okay solution of Fehling solution. Okay, Fehling solution, see Fehling solution, Tollens reagent, these are the, uh, substance, ठीक है। फेलिंग सॉल्यूशन में टार्टारिक एसिड होता है, पोटेशियम सोडियम पोटेशियम टार्टारेट होता है दोस्तों, okay, alkaline sodium potassium tartrate, alkaline sodium potassium, uh, sorry citrate tartrate है, then Rochelle salt and sodium potassium tartrate. तो ये Fehling solution B is A is copper sulphate and B बच्चों सोडियम पोटेशियम टार्टारेट होता है, ठीक है, sodium potassium tartrate. Which of the following is the most reactive towards addition reaction of hydrolysis hydrogen cyanide to form corresponding cyanohydrin? Cyanohydrin आपको फॉर्म करना है। यहाँ पे एसीटोन, फॉर्मल्डिहाइड, साइनोहाइड्रिन कौन फॉर्म करता है? आपने साइनोहाइड्रिन के रिएक्शन पढ़ा होगा, formaldehyde is easily form the cyanohydrin, correct option over here that is B, ठीक है। चलो तो cyanohydrin reaction is also done, आपने एडिशन रिएक्शन पढ़ा है। Aldehyde and ketone when treated with C6H5 NH NH2, ठीक है, C6H5 NH NH2, ये यानी फिनाइल हाइड्राजीन है ये दोस्तों। The product formed is, product form phenyl hydrazine है तो फिनाइल हाइड्राजोन ही फॉर्म होगा, या phenyl hydrazone is the correct option. Semicarbazone, hydrazone, oxime, oxime तो फॉर्म होता है विद NH2 NH2, तो phenyl hydrazone is the correct option. Done, okay. तो नेम रिएक्शन अच्छे से देख लो तो आपको ये क्लियर हो जाएगा। Next question, iodoform can be prepared from the all except, iodoform किससे बन जाएगा? Iodoform can be prepared from all except propane two ol, butane two ol, propane one ol and acetophenone. Acetophenone से, कीटोन से बन जाएगा, ठीक है, कीटोन से बन जाएगा। You know that is one more component है, दैट इज ब्यूटेनॉन से बन जाएगा। Propane one ol except propane one ol, propane one ol will not form that iodoform, ठीक है, प्रोपेन वन ऑल आयोडोफॉर्म नहीं फॉर्म करता। सेकेंडरी प्रोपेन टू ओल Butanol, acetophenone, all these will form the iodoform. किसके साथ? That is haloform reaction. Haloform reaction हमने पढ़ा था दोस्तों, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, next question, okay, this does not undergo aldol condensation. या अल्डोल कंडेंसेशन के ऊपर क्वेश्चन आ गया दोस्तों। Aldol condensation, aldol condensation is a, you know does not, does not undergo aldol condensation. Aldol condensation में अल्फा हाइड्रोजन एटम होना जरूरी है। अब इस सारे कंपोनेंट में बच्चों ये अल्डिहाइड है, ये कीटोन है, कि H C H O correct option है, क्यों ये मैं बता देता हूं। H C double bond O single bond H, ये मेन हमारा कार्बोनिल ग्रुप और उसके साइड वाले जो हाइड्रोजन है वो अल्फा हाइड्रोजन एटम है नहीं। क्यों? क्योंकि वो अल्फा कार्बन एटम पे प्रेजेंट नहीं होते। Alpha hydrogen atom are those hydrogen atom which present on alpha carbon atom. तो इसीलिए बच्चों ये formaldehyde is the correct option. Which of the following gives condensation product when NH2OH, that is hydroxylamine, but not undergo aldol condensation? ठीक है, वापस से वही रिएक्शन है, अल्डोल कंडेंसेशन, हाइड्रोक्सिलामाइन के साथ रिएक्शन हो रही है बट अल्डोल कंडेंसेशन के साथ, ओके, मिथेनल, मिथेनल यानी फॉर्मल्डिहाइड, HCHO का आईयूपीएसी नेम ही है, यानी ऊपर वाला रिएक्शन ऑलमोस्ट सेम है, बट देखो दोनों क्वेश्चंस में जो क्वेश्चन पूछे वो डिफरेंट वे से पूछे। अगर आप देख सकते हैं यहाँ पे, okay, you can see the question, दोनों में not undergo aldol condensation methanol. अब यहाँ पे following use condensation product with NH2OH but not undergo aldol condensation. Methanol तो दे रहा है, आई मीन NH2OH के साथ तो रिएक्शन हो रही है बट अल्डोल कंडेंसेशन के साथ रिएक्शन नहीं हो रही। Okay, A mixture of benzaldehyde and formaldehyde when treated with 50% NaOH, Cannizaro's reaction है दोस्तों, ठीक है। तो sodium for benzaldehyde and formaldehyde, benzaldehyde and formaldehyde अगर होगा तो यस सोडियम बेंजोइट फॉर्म करेगा along with methyl alcohol. Formaldehyde तो मिथाइल अल्कोहल फॉर्म करता है दोस्तों, ठीक है। एंड फाइनल क्वेश्चन है that is which of the following is most acidic in nature? Most acidic 4 chloro, 3 chloro, 2 chloro butanoic acid easily जो रिलीज करता है H plus ions, that is 2 chloro butanoic acid, ठीक है। 2 chloro butanoic acid can be easily you know release the H plus ions, that's why most acidic. तो guys 2 chloro butanoic acid is the correct option. So this way बच्चों हमने you know maximum PYQs cover किए हैं, जहां पे आपको आइडिया मिल गया होगा कि किस तरह से प्रिपरेशन करना है, किस तरह से आपको वो सारे रिएक्शंस को फॉलो करना है, ठीक है। अकॉर्डिंगली आपको रिएजेंट के ऊपर ध्यान देना है, आपको you know आपको रिएक्शंस मतलब वो सारा रिएक्शंस कैसे होता है एंड एवरीथिंग, उससे बेटर कि आपको कौन सा रिएजेंट है उसका exactly, you know main reactant और फाइनल प्रोडक्ट कैसे फॉर्म हो रहा है, दैट इज मोर इंपॉर्टेंट थिंग। तो ये सारी चीजें आपको ध्यान में रखनी है, आईयूपीएसी नेम्स आपको ध्यान में रखना है दोस्तों, ये आपको बहुत ज्यादा हेल्प करेगा। होपफुली आपको ये वीडियो हेल्प करेगा mht cet के प्रिपरेशन के लिए। एक और वीडियो के साथ नेक्स्ट चैप्टर के साथ दो, दोस्तों हम लोग मिलेंगे, तब तक bye bye and take care.